हेलो दोस्तों, मैं आशीष कुमार अपने YouTube channel bihar gk tricks में आपका स्वागत करता हूं। आज मैं घटना चक्र के BPSC के पूर्वावलोकन का पार्ट टू लेकर आया हूं, जिसमें हम लोग आज इस पुस्तक के रसायन विज्ञान के सभी प्रश्नों को देखेंगे। यदि आप लोगों ने अब तक हमारा channel bihar gk tricks subscribe नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक तत्व नहीं है? तो इसका उत्तर है सी, गैस। आवर्त सारणी में तत्वों को तीन प्रमुख भागों यथा धातु, अधातु तथा उपधातु में विभाजित किया गया है। Hydrogen, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, phosphorus, sulphur, chlorine, selenium, bromine, iodine तथा सभी अक्रिय गैसों को अधातुओं की श्रेणी में रखा गया है। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, आधुनिक रसायन शास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? तो इसका उत्तर है सी, लेवोजियर। एंटोनी लेवोजियर को आधुनिक रसायन शास्त्र का जनक कहा जाता है। अब अगला प्रश्न है, एक तत्व में इलेक्ट्रॉनों और न्यूट्रॉनों की संख्या क्रमशः 18 तथा 20 है। इस तत्व की द्रव्यमान संख्या है क्या? तो इसका उत्तर है सी, 38। किसी तत्व के परमाणु के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉनों और न्यूट्रॉनों की संख्याओं का योग उस परमाणु की द्रव्यमान संख्या कहलाती है। उल्लेखनीय है कि परमाणु में इलेक्ट्रॉनों की संख्या प्रोटॉनों की संख्या के बराबर होती है, जिसके कारण परमाणु विद्युत उदासीन होते हैं। प्रश्नानुसार द्रव्यमान संख्या बराबर प्रोटॉनों की संख्या प्लस न्यूट्रॉनों की संख्या अर्थात 18 प्लस बीस इक्वल टू अड़तीस। अब अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसका पीएच मान सात है? तो शुद्ध जल का पीएच मान भी सात होता है और उदासीन विलयन का भी पीएच मान सात होता है, अतः इसका सही उत्तर ई होना चाहिए। तो आइए इसके उत्तर को देखते हैं। तो इसका सही उत्तर ई है, उदासीन विलयन का पीएच मान सात होता है। शुद्ध जल को उदासीन माना जाता है, अतः इसका पीएच मान भी सात होगा। वर्षा का पानी जल का शुद्ध रूप होता है। अब अगला प्रश्न है, पानी का पीएच मान है क्या? तो इसका उत्तर है बी सात। अगला प्रश्न है, ब्रोमीन होती है। तो इसका उत्तर है डी लाल द्रव्य। ब्रोमीन गहरा लाल रंग धारित तीक्ष्ण गंध वाली वाष्पशील द्रव है। ब्रोमीन का परमाणु क्रमांक 35 होता है तथा यह कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में रहता है। यह अज्वलनशील तथा जल में अल्प विलेय है। ब्रोमीन वर्ग सत्रह का सदस्य है, जिसे हैलोजन वर्ग के नाम से भी जाना जाता है। अब अगला प्रश्न है, वेल्डिंग में प्रयोग होने वाली गैसें हैं कौन सी? तो इसका उत्तर है सी ऑक्सीजन तथा एसिटिलीन। गैस वेल्डिंग एक प्रक्रिया है जिसमें एसिटिलीन और ऑक्सीजन अभिक्रिया द्वारा ताप के माध्यम से धातुओं को पिघलाकर जोड़ने अथवा ठीक करने का काम किया जाता है। ऑक्सी एसिटिलीन वेल्डिंग सबसे अधिक प्रचलित विधि है। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, गैल्वेनाइज्ड लोहे के पाइप पर परत होती है तो इसका उत्तर है ए, जस्ते की। अब आइए चलते हैं इसके विस्तार को पढ़ते हैं। लोहे एवं इस्पात को जंग से सुरक्षित रखने के लिए उस पर जस्ते की परत चढ़ाने की विधि को यशद लेपन कहते हैं। अतः अवशिष्ट उत्तर ए है। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, कपड़े साफ करने में प्रयोग होने वाले डिटर्जेंट है कौन से? तो इसका उत्तर है डी, सल्फोनेट। डिटर्जेंट आर्द्रक अथवा आर्द्रकों के यौगिक यौगिक होते हैं जो तनुकृत अवस्था में सफाई के गुण को प्रदर्शित करते हैं। वस्तुतः ऐसे पदार्थ एल्किल बेंजीन सल्फोनेट्स होते हैं। डिटर्जेंट कठोर जल में भी घुलनशील होते हैं। अब अगला प्रश्न है, वह तत्व जो मानव पसीने के माध्यम से उत्सर्जित होता है तो इसका उत्तर है ई। पसीना मुख्य रूप से पानी से निर्मित होता है, परंतु इसमें खनिज अम्ल और यूरिया भी मौजूद रहते हैं। पसीने में मुख्य रूप से sodium, potassium, calcium, magnesium, zinc, iron तत्व पाए जाते हैं। अतः अविष्ट उत्तर ई उपयुक्त में से एक से अधिक है। अब अगला प्रश्न है, नीला थोथा रासायनिक रूप से है क्या? तो इसका उत्तर है सी, कॉपर सल्फेट। नीला थोथा का रासायनिक नाम कॉपर सल्फेट है। इसका सूत्र C U S O four into five H two O होता है। यह लवण निर्जलीकृत अवस्था में रंगहीन होता है, परंतु हाइड्रेटेड लवण नीले रंग का होता है। नीला थोथा जल में आसानी से घुल जाता है, परंतु मध में अघुलनशील होता है। मध अर्थात अल्कोहल। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से सबसे भारी धातु है कौन? तो इसका उत्तर है डी, प्लेटिनम। अग्रलिखित प्रश्न में भारी का तात्पर्य घनत्व से है। उपयुक्त विकल्पों में से प्लेटिनम सर्वाधिक घनत्व गुणधर्म वाला धातु है, जिसका घनत्व इक्कीस दशमलव चार पाँच ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर होता है। चांदी का दस दशमलव पाँच ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर, पारा का तेरह दशमलव पाँच चार ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर तथा सोने का उन्नीस दशमलव तीन दो ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर क्यूब घनत्व होता है। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, स्टेनलेस स्टील एक मिश्र धातु है, तो इसका उत्तर है ई। तो आइए जानते हैं इसके बारे में विस्तार से। दो या दो से अधिक धातुओं के समांगी मिश्रण को मिश्र धातु कहते हैं, जो धातु के गुणधर्मों को बेहतर बनाते हैं। लोहे के साथ साथ कार्बन, निकेल, क्रोमियम को निश्चित अनुपात में मिलाने पर हमें स्टेनलेस स्टील प्राप्त होता है, जो कठोर होता है तथा उसमें जंग नहीं लगता। अगला प्रश्न है, टूटी हुई हड्डियों की रक्षा के लिए प्लास्टर ऑफ पेरिस का प्रयोग होता है, यह है तो इसका उत्तर है डी, जिप्सम। जिप्सम जिसका रासायनिक सूत्र C A S O four into two H two O होता है।
को 373 केल्विन पर गर्म करने पर यह जल अणुओं का त्याग कर कैल्शियम सल्फेट अर्ध हाइड्रेट बनाता है। इसे प्लास्टर ऑफ पेरिस भी कहते हैं। अगला प्रश्न है, प्लास्टर ऑफ पेरिस का सूत्र तो अभी जस्ट हम लोगों ने ऊपर पढ़ा क्या, सी एस ओ फोर का whole square into H two O. अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर देखते हैं। अगला प्रश्न है, एक हाइड्रोकार्बन जिसमें कार्बन के दो परमाणु द्विबंध द्वारा जुड़े हो कहलाता है, तो इसका उत्तर है बी एल्कीन। केवल कार्बन तथा हाइड्रोजन युक्त यौगिक हाइड्रोकार्बन कहलाते हैं। कार्बन कार्बन द्विआबंध वाले असंतृप्त श्रृंखला को एल्कीन कहते हैं। एल्केन कार्बन कार्बन एकल आबंध युक्त संतृप्त विवृत श्रृंखला वाले हाइड्रोकार्बन है। एल्काइन त्रिआबंध वाले असंतृप्त हाइड्रोकार्बन है। परमाणुओं के मध्य इलेक्ट्रॉनों के स्थानांतरण से जो बंध बनते हैं उन्हें विद्युत संयोजक बंधन या आयनिक बंधन कहते हैं। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, सिरके का रासायनिक नाम है क्या? तो इसका उत्तर है सी एसिटिक अम्ल। सिरके का रासायनिक नाम एसिटिक अम्ल तथा रासायनिक सूत्र C H three C double O H होता है। सिरके का I U P A C नाम एथेनोइक अम्ल है, जिसमें कार्बोक्सिलिक अम्ल प्रकार्यतम समूह होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल सिरके में उपस्थित है? तो इसका उत्तर है डी एसिटिक अम्ल। अगला प्रश्न है, कार के बैटरी में प्रयोग होने वाला अम्ल है कौन? तो इसका उत्तर है डी सल्फ्यूरिक अम्ल। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, सोडा वाटर की बोतल खोलने पर निकलने वाली गैस है कौन सी? तो इसका उत्तर है A carbon dioxide. Soda water की बोतल खोलने पर निकलने वाली गैस कार्बन डाइऑक्साइड है, जो उच्च दाब पर सोडा बोतल में अंतःक्षेपीय की जाती है। अब अगला प्रश्न है, खनिज अर्थात मिनरल क्या है? तो इसका उत्तर है बी अकार्बनिक ठोस। भूगर्भ शास्त्रियों के अनुसार खनिज अर्थात मिनरल प्राकृतिक रूप में पाए जाने वाला अकार्बनिक ठोस है, जिसकी संरचना रवाकृत होती है। अगला प्रश्न है, वर्ष 1945 में नागासाकी जापान में गिराए गए बमों में कौन सा विस्फोटक प्रयुक्त किया गया था? तो इसका उत्तर है सी प्लूटोनियम। 9 अगस्त 1945 को फैटमैन नामक बम नागासाकी पर गिराया गया था। इसमें प्लूटोनियम का प्रयोग विस्फोटक के रूप में किया गया था। वहीं दूसरी ओर हिरोशिमा पर गिराए गए बम लिटिल बॉय में विस्फोटक के रूप में यूरेनियम का प्रयोग किया गया था। अब अगला प्रश्न है, एक ही प्रकार का परमाणु निम्न में से किसमें मिलता है? तो इसका उत्तर है सी प्राकृत तत्व। एक ही प्रकार का परमाणु प्राकृत तत्व में मिलता है। अगला प्रश्न है, सबसे अधिक क्रियाशील धातु कौन सी है? तो आइए इसके उत्तर को जानते हैं।
तो इसका सही उत्तर डी अर्थात पोटेशियम होगा। दिए गए विकल्पों में सर्वाधिक क्रियाशील धातु पोटेशियम है। क्रियाशीलता के आधार पर दी गई धातुओं का क्रम निम्नवत है। पोटेशियम सबसे अधिक, उससे कम सोडियम, फिर उससे भी कम कैल्शियम और सबसे कम आयरन। अगला प्रश्न है, वनस्पति तेल से वनस्पति घी बनाने में प्रयुक्त होने वाली गैस है कौन सी? तो इसका उत्तर है ए, हाइड्रोजन। वनस्पति तेलों से वनस्पति घी हाइड्रोजनीकरण की प्रक्रिया द्वारा बनाया जाता है। निकेल उत्प्रेरक की उपस्थिति में वनस्पति तेलों के साथ हाइड्रोजन वसा बनाती है। यह क्रिया तेलों का हाइड्रोजनीकरण कहलाती है। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, आयोडीनीकृत लवण में रहता है। तो इसका उत्तर है D, potassium iodide. Potassium iodide की संरचना एवं भौतिक गुणों में खाद्य लवण के समान है। व्यापारिक स्तर पर आयोडीकृत लवण बनाने में समानता इसी का प्रयोग किया जाता है। इसके अतिरिक्त पोटेशियम आयोडेट, सोडियम आयोडेट एवं सोडियम आयोडाइड का भी प्रयोग आयोडीकृत लवण बनाने में किया जाता है। अगला प्रश्न है, खाने का नमक किससे बनता है? तो इसका उत्तर है बी, मजबूत अम्ल और मजबूत क्षार से। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, सभी जैव यौगिक का अनिवार्य मूल तत्व है कौन सा? तो इसका उत्तर है सी, कार्बन। संसार के सभी जैव पदार्थ कार्बनिक यौगिकों से बने होते हैं। कार्बनिक यौगिकों में कार्बन अनिवार्यता पाया जाता है। अब अगला प्रश्न है, ऑक्सीकृत अनुपस्थित होती है। तो इसका उत्तर है ए, केरोसिन में। प्रश्नगत विकल्पों में केरोसिन में ऑक्सीजन अनुपस्थित होती है। रासायनिक रूप से केरोसिन हाइड्रोकार्बन का एक मिश्रण है। ज्ञातव्य है कि हाइड्रोकार्बन केवल कार्बन तथा हाइड्रोजन के यौगिक होते हैं। अब अगला प्रश्न है, सिगरेट लाइटर में निम्नलिखित में से कौन सी गैस प्रयुक्त होती है? तो इसका उत्तर है ए, ब्यूटेन। ब्यूटेन एक ज्वलनशील हाइड्रोकार्बन है जिसका आणविक सूत्र सी फोर एच टेन होता है। इसका उपयोग सिगरेट लाइटरों में किया जाता है। अगला प्रश्न है, प्राकृतिक रबर किसका बहुलक है? तो इसका उत्तर है ए, आइसोप्रीन। बहुलीकरण वह प्रक्रिया है जिसमें एक ही प्रकार के एक से अधिक अणु आपस में जुड़कर कोई अधिक अणुभार वाला बड़ा अणु बनाते हैं। बहुलीकृत अर्थात बहुलीकरण में भाग लेने वाले अणुओं को एकलक एवं उत्पाद को बहुलक कहा जाता है। आइसोप्रीन का बहुलक प्राकृतिक रबर है। आइसोप्रीन एक कार्बनिक पदार्थ है जिसका सूत्र C H two C C H three का इंटू सी एच और सी एच टू है। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, टेफ्लॉन निम्नलिखित में से किस एकलक का बहुलक है? तो इसका उत्तर है ए अर्थात टेट्राफ्लोरोएथिलीन। अब आइए इसके विस्तार को देखते हैं। पॉलीटेट्राफ्लोरोएथिलीन को आमतौर पर टेफ्लॉन के नाम से जाना जाता है। पीटीएफई एक ठोस फ्लोरोकार्बन है। इसका घनत्व दो दशमलव दो ग्राम प्रति सेंटीमीटर क्यूब होता है एवं इसका गलनांक लगभग तीन सौ सत्ताईस दशमलव सॉरी तीन सौ सत्ताईस डिग्री सेल्सियस होता है। यह विशेषतः बर्तनों पर न चिपकने वाली सतह के रूप में प्रयुक्त होता है। अब अगला प्रश्न है, बैकेलाइट निम्नलिखित में से संघनन से बनता है। तो इसका उत्तर है बी, फिनॉल तथा फॉर्मेल्डिहाइड। बैकेलाइट एक आरंभिक प्लास्टिक है। इसका रासायनिक नाम पॉलीऑक्सीबेंजाइल मेथिलीन ग्लाइकोलेनहाइड्रेट है। यह थर्मोस्टेट फिनॉल फॉर्मेल्डिहाइड रेजिन होता है जो फिनॉल और फॉर्मेल्डिहाइड से संघनन प्रतिक्रिया के फलस्वरूप बनता है। इसका खोज वर्ष 1907 से 1909 के मध्य बेल्जियम के रसायनज्ञ लियो बैकलैंड ने किया था। अब अगला प्रश्न है, ट्राइग्लिसराइड क्या है? तो इसका उत्तर है सी, वसा। ट्राइग्लिसराइड शरीर में पाए जाने वाला वसा का एक प्रकार है। हमारा शरीर भोजन से प्राप्त अप्रयुक्त ऊर्जा को ट्राइग्लिसराइड में परिवर्तित कर देता है। ट्राइग्लिसराइड वसा कोशिकाओं में संचित होता है। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, घरेलू ईंधन के रूप में प्रयुक्त एलपीजी में मुख्यतः होती है। तो इसका उत्तर है ई, अर्थात घरेलू ईंधन के रूप में प्रयुक्त एलपीजी अर्थात तरलीकृत पेट्रोलियम गैस हाइड्रोकार्बन गैसों का एक ज्वलनशील मिश्रण है, जिसमें मुख्यतः प्रोपेन ब्यूटेन का मिश्रण होता है। एलपीजी के रिसाव की पहचान के लिए उसमें कुछ गंधयुक्त पदार्थ जैसे मरकेप्टेन आदि मिला दिया जाता है। अब अगला प्रश्न है, ग्रीन हाउस गैस में मुख्य घटक होता है। तो इसका उत्तर ई होगा। अब आइए इसके विस्तार को पढ़ते हैं। ग्रीन हाउस गैस वे हैं जो पृथ्वी, वातावरण तथा बादलों द्वारा उत्सर्जित ऊष्मीय अवरक्त विकिरण को अवशोषित एवं उत्सर्जित करती है। इसमें प्रमुख है कार्बन डाइऑक्साइड, जलवाष्प, नाइट्रस ऑक्साइड, मीथेन और ओजोन। अगला प्रश्न है, ग्रीन हाउस गैसों में मुख्य घटक होता है। तो इसका उत्तर है ई। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, साबुन ग्रीज को हटाता है। तो इसका उत्तर है सी, पायसीकरण द्वारा। पायसीकारक सामान्यतः ध्रुवीय समूहों युक्त लंबी श्रृंखला वाले यौगिक होते हैं। उदाहरणार्थ साबुन सोडियम तथा पोटेशियम के वसीय अम्ल हैं। साबुन के अणु में दो भाग होते हैं। पहला लंबी हाइड्रोकार्बन शाखा जो कि वसा में घुलनशील है तथा और वहीं दूसरा है जल में विलेय ध्रुवीय भाग। पायसीकरण के दौरान साबुन का अध्रुवीय एल्कीन समूह तेल या ग्रीस को खोल लेता है तथा ध्रुवीय समूह जल में घुल जाता है और जब इसे ठीक प्रकार रगड़ा जाता है तो ग्रीस छोटी छोटी बूंदों के रूप में जल में निलंबित हो जाते हैं और जल के बहाव में सरलता से बह जाते हैं। अब अगला प्रश्न है, इसमें आपको मिलान करना है तो आइए इसके विस्तार को डायरेक्ट देख लेते हैं। एस्पार्टेम क्या है? इसका उपयोग तो कृत्रिम मधुरक के रूप में, वहीं फ्रेयॉन का प्रयोग प्रशीतक के रूप में किया जाता है और नियोप्रीन का प्रयोग संश्लेषित रबर के रूप में किया जाता है और बेनाड्रिल का प्रयोग प्रतिहिस्टामिन के रूप में किया जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसकी मात्रा अम्ल वर्षा में सबसे अधिक होती है? तो इसका उत्तर है C H two S O four. वातावरणीय प्रदूषण, औद्योगिक निःसृतों एवं प्रकृति में होने वाले विभिन्न क्रियाओं के फलस्वरूप उत्पन्न सल्फर डाइऑक्साइड तथा नाइट्रस ऑक्साइड गैसें वायुमंडल में पहुंचकर ऑक्सीजन और बादल के जल के साथ रासायनिक अभिक्रिया कर क्रमशः सल्फ्यूरिक अम्ल तथा नाइट्रिक अम्ल बनाकर पृथ्वी पर गिरती है। इसे अम्ल वर्षा या अम्लीय वर्षा कहते हैं। अम्ल वर्षा में समानता सल्फ्यूरिक अम्ल की मात्रा सर्वाधिक होती है, लगभग सत्तर प्रतिशत। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, अम्ल वर्षा होती है, तो ये स्टार मार्क्स है क्योंकि इसके बहुत सारे ऑप्शन हैं। अम्ल वर्षा का मुख्य कारक सल्फर डाइऑक्साइड एवं नाइट्रोजन के ऑक्साइडों के उत्सर्जन से होने वाली वर्षा है। इन प्रदूषक का उत्सर्जन कारखानों से, पेट्रोलों से तथा ऊर्जा उत्पादक संयंत्र में कोयला जलाने से भी होती है। अतः इस प्रश्न के लिए एक से अधिक विकल्प सही है। अब अगला प्रश्न है, शुष्क बर्फ है, तो इसका उत्तर है बी ठोस कार्बन डाइऑक्साइड। ठोस कार्बन डाइऑक्साइड बर्फ के समान दिखती है, अतः इसे शुष्क बर्फ कहा जाता है। शुष्क बर्फ बिना द्रव रूप में बदले ऊर्ध्वपातित होकर कार्बन डाइऑक्साइड गैस में बदल जाती है। अब अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे शुष्क बर्फ कहते हैं? तो इसका उत्तर है सी ठोस कार्बन डाइऑक्साइड। अगला प्रश्न है, शुष्क बर्फ क्या है? तो इसका उत्तर है बी ठोस कार्बन डाइऑक्साइड। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। एक कार बैटरी में प्रयुक्त विद्युत अपघट्य होता है, तो इसका उत्तर है बी सल्फ्यूरिक अम्ल। कार में द्वितीयक सेल प्रयोग में लाया जाता है। द्वितीयक सेल में विद्युत अपघट्य के रूप में सल्फ्यूरिक अम्ल के तनु विलयन का उपयोग किया जाता है, जबकि इलेक्ट्रोड लेड ऑक्साइड तथा स्पंजी लेड की बनी प्लेट होती है। इन बैटरियों को लेड संचायक अथवा संचाई बैटरी भी कहते हैं। कारों, ट्रकों, इन्वर्टरों में उपयोग होने वाली बैटरियां द्वितीयक बैटरियों के ही उदाहरण हैं। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसमें कार्बन नहीं है? तो इसका उत्तर है डी, उपयुक्त में से कोई नहीं। हीरा, ग्रेफाइट और कोयला तीनों कार्बन के अपरूप हैं। अब अगला प्रश्न है, निम्न में से सबसे सख्त कौन है? तो इसका उत्तर है ए, हीरा। हीरा सबसे कठोर प्राकृतिक पदार्थ है। हीरे में प्रत्येक कार्बन परमाणु अन्य कार्बन परमाणुओं से प्रबल बलों द्वारा जुड़ा रहता है। इसके फलस्वरूप त्रिविमीय दृढ़ संरचना प्राप्त होती है। इसकी कठोरता के कारण इसका उपयोग कांच को काटने एवं कठोर पत्थर में छेद करने वाले औजार को बनाने में किया जाता है। अब अगला प्रश्न है, निम्न पदार्थों में कौन सा पदार्थ खाने की वस्तुओं के परिरक्षण प्रयोग होता है? तो इसका उत्तर है C, sodium benzoate. Sodium benzoate का प्रयोग खाने के परिरक्षण के लिए किया जाता है। अगला प्रश्न है, पारद धातु मिश्रण है? तो इसका उत्तर है सी, अर्थात पारदयुक्त मिश्र धातु की। अब अगला प्रश्न है, खाना बनाने में प्रयोग होने वाली गैसें मुख्यतः है कौन सी? तो इसका उत्तर है सी, मीथेन। खाना बनाने में मुख्यतः मीथेन गैस का उपयोग किया जाता है। इसे गोबर, कूड़ा कचरा आदि से प्राप्त किया जाता है। अगला प्रश्न है, निम्न धातुओं में कौन समान ताप पर द्रव है? तो इसका उत्तर है बी, पारा। पारा समान ताप पर द्रव होता है। इसका प्रयोग थर्मामीटर में ताप मापने के लिए किया जाता है। अब अगला प्रश्न है, ठोस कपूर से कपूर वाष्प बनाने की प्रक्रिया को कहते हैं क्या? तो इसका उत्तर है डी, ऊर्ध्वपातन। ठोस कपूर से वाष्प बनाने की प्रक्रिया को ऊर्ध्वपातन कहते हैं। ऊर्ध्वपातन वह प्रक्रिया है जिसमें ठोस पदार्थ गर्म करने पर सीधा गैसीय अवस्था में रूपांतरित हो जाता है और जो ठंडा होने पर पुनः प्रारंभिक ठोस अवस्था में आ जाता है। अब अगला प्रश्न है, पीतल के बर्तनों को कलई करते समय गर्म बर्तन की सफाई के लिए प्रयोग किए जाने वाले अमोनियम क्लोराइड चूर्ण से निकलने वाला धुआं है? तो इसका उत्तर है डी, अमोनियम और हाइड्रोक्लोरिक एसिड। पीतल के बर्तन को कलई करते समय गर्म बर्तन की सफाई के लिए प्रयोग किए जाने वाले अमोनियम क्लोराइड चूर्ण से निकलने वाले धुआं अमोनियम और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होते हैं। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, नींबू खट्टा किस कारण से होता है? तो इसका उत्तर है डी, साइट्रिक अम्ल के कारण। नींबू में साइट्रिक अम्ल पाया जाता है जिसके कारण यह खट्टा होता है। अब अगला प्रश्न है, वाहनों से निकलने वाले गैस कौन सी है? तो इसका उत्तर है ये स्टार मार्क्स है। तो आइए इसके विस्तार को पढ़ते हैं। वाहनों से मुख्यतः carbon dioxide, carbon monoxide, nitrogen के ऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड एवं हाइड्रोकार्बन उत्सर्जित होते हैं। अतः इस प्रश्न के उत्तर के रूप में एक से अधिक विकल्प सही होंगे। अब अगला प्रश्न है, स्टील को कठोरता प्रदान करने के लिए बढ़ाई जाती है? तो इसका उत्तर है ए, कार्बन की मात्रा। इस्पात के साथ उचित मात्रा में मिश्रित मिलाकर उसे आवश्यक कठोरता, तन्यता और सुघट्टता प्रदान की जाती है। लोहे में जितना अधिक कार्बन मिलते हैं, इस्पात उतना ही कठोर बनता है, जाता है। कठोरता बढ़ने के साथ ही उनकी भंगुरता भी बढ़ती जाती है। अब अगला प्रश्न है, किस खनिज से रेडियम प्राप्त किया गया था? तो इसका उत्तर है बी, पीच ब्लेड। पीच ब्लेड से रेडियम प्राप्त किया जाता है। पीच ब्लेड रेडियम का अयस्क है, लेकिन पीच ब्लेड में रेडियम का अनुपात अत्यधिक कम होता है। क्यूरिक दंपति ने रेडियम प्राप्ति के लिए पीच ब्लेड का ही शोधन किया था। अब अगला प्रश्न है, तैरने के तालाब में तैरने से मनुष्य की त्वचा जल जाती है, तो इसका उत्तर है बी, क्लोरीन के कारण। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, हाइड्रोजन को जलाने से क्या बनेगी? तो इसका उत्तर है डी, पानी। H2 को जलाने से जल का निर्माण होता है। Two H two O plus O two is equal to two H two O. अगला प्रश्न है, सोने को घोला जा सकता है, तो इसका उत्तर है स्टार मार्क्स है। तो आइए इसके विस्तार को देखते हैं। सोने को एक्वारेजिया में घोला जाता है। एक्वारेजिया सांद्र नाइट्रिक और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का आयतन की दृष्टि से एक अनुपात तीन का मिश्रण होता है। अतः इस प्रश्न का कोई भी विकल्प सही नहीं है। अब अगला प्रश्न है, हाइड्रोफ्लोरिक एसिड कांच की बोतल में नहीं रखा जाता है क्योंकि यह अभिक्रिया करता है, तो इसका उत्तर है डी, कांच की सिलिकॉन डाइऑक्साइड से। हाइड्रोक्लोरिक सॉरी हाइड्रोफ्लोरिक अम्ल कांच में नहीं बन रखा जाता है। एच टू एफ अत्यधिक क्रियाशील यौगिक है। यह कांच की सिलिकॉन डाइऑक्साइड से प्रतिक्रिया कर लेता है, जिससे बोतल में विस्फोट हो जाता है। अब अगला प्रश्न है, वायु में थोड़ा देर रखने पर किसी धातु के ऊपर हरे रंग के बेसिक कार्बोनेट की परत जम जाती है, वह धातु है कौन सी? तो इसका उत्तर है ए, तांबा की। वायु में थोड़ी देर रखने के बाद तांबा धातु के ऊपर हरे रंग के बेसिक कार्बोनेट की परत जम जाती है। वस्तुतः यह वायु में तांबे के ऑक्सीकारक का परिणाम है, इसे पटीना कहा जाता है। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, विस्फोटक नाइट्रोग्लिसरीन है एक, तो इसका उत्तर है डी, एस्टर। नाइट्रोग्लिसरीन एक एस्टर है जिसका उपयोग विस्फोटक की तरह किया जाता है। अगला प्रश्न है, घरेलू एलपीजी सिलेंडरों में दाब मापक नहीं प्रदान किए जाते हैं क्योंकि, तो इसका उत्तर है डी, ये एलपीजी द्वारा चोक हो जाते हैं। एलपीजी में अत्यधिक दाब पर संपीड़न कर गैसों को द्रवीकृत किया जाता है। इसमें दाब मापक लाने से दाब मापक के चोक को जाने की संभावना रहेगी, अतः दाब मापक नहीं लगाया जाता है। अब अगला प्रश्न है, किस खनिज द्वारा लोहा प्राप्त किया जाता है? तो इसका उत्तर है डी, हेमेटाइट। हेमेटाइट अयस्क से लोहे की प्राप्ति होती है। अगला प्रश्न है, विरंजक चूर्ण के लिए कौन सा कथन असत्य है? तो इसका उत्तर है ए, जल में अधिक विलय होता है। विरंजक चूर्ण एक पीत धवल चूर्ण होता है जिसे क्लोरीन की गंध आती है। विरंजक चूर्ण को जब वायु में खोला खुला छोड़ देते हैं तो इससे धीरे धीरे क्लोरीन जैसे गैस बाहर निकल जाती है। यह कार्बन डाइऑक्साइड अथवा तनु सल्फ्यूरिक अम्ल अथवा तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ अभिक्रियाकृत होकर क्लोरीन गैस प्रदान करती है। आप इसे रसायन को देख सकते हैं, अभिक्रिया को देख सकते हैं। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, जस्ते से एक आयतन भाग को दो आयतन भाग तांबा से मिलाने पर पीतल बनता है। पीतल का घनत्व क्या होगा? तो इसका उत्तर है बी, तिरासी सौ किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब। आप इसका सॉल्यूशन यहाँ देख सकते हैं। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, जस्ते से एक बर्तन पर विद्युत लेपन की विधि में, तो इसका उत्तर है सी, बर्तन को ऋण धातु, सॉरी, बर्तन को ऋण ध्रुव और शुद्ध जस्ते को धन ध्रुव बनाया जाता है। अब आइए चलते हैं इसके विस्तार को देखते हैं। जस्ते से बर्तन पर विद्युत लेपन की विधि में जस्ते दो इलेक्ट्रॉनों का त्याग कर धनायन बन जाता है और बर्तन इलेक्ट्रॉन का त्याग कर ऋणात्मक हो जाता है। इससे जस्ता धन धातु और बर्तन ऋण धन <clears throat> ध्रुव के रूप में परिणत हो जाता है। अब अगला प्रश्न है, स्टेनलेस स्टील मिश्र धातु है, तो इसका उत्तर है सी, लोहे और क्रोमियम का। स्टेनलेस स्टील स्टेनलेस स्टील बनाने में समानता क्रोमियम निकेल को प्रयोग में लाया जाता है। इन दोनों को ही लौह धातु के साथ मिलाकर कुछ मात्रा में कार्बन डाइ डालकर स्टेनलेस स्टील तैयार कर लिया जाता है। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसमें ऋणात्मक आवेश होता है? तो इसका उत्तर है सी, बीटा किरण। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा इलेक्ट्रॉनिक संरूपण धातु तत्वों के लिए होता है? तो इसका उत्तर है डी, अर्थात दो आठ आठ दो। आप याद रखेंगे, जिसकी वैलेंसी एक, दो या तीन हो वे सभी धातु हैं। अगला प्रश्न है, सी ओ समूह का आबंध क्रम क्या है? तो इसका उत्तर है डी, अर्थात तीन। आबंध क्रम एक संख्या है जो हमें यह बताती है कि अणु या समूह बनाने वाले दो परमाणुओं के मध्य उपस्थित बंध कितना मजबूत है। आबंध क्रम का अधिक होना अधिक मजबूती और आबंध क्रम का कम होना कम मजबूती प्रदर्शित करता है। सीओ समूह का आबंध क्रम तीन है। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, जिस तत्व के परमाणु में दो प्रोटॉन, दो न्यूट्रॉन और दो इलेक्ट्रॉन हो, उस तत्व की द्रव्यमान संख्या कितनी होती है? तो इसका उत्तर है बी चार। द्रव्यमान संख्या बराबर प्रोटॉन की संख्या प्लस न्यूट्रॉन की संख्या अर्थात दो प्लस दो इक्वल टू चार। अब अगला प्रश्न है, सल्फर हेक्साफ्लोराइड अणु का आकार कौन सा है? तो इसका उत्तर है बी अर्थात अष्टफलकीय। एक तत्व एक्स की बाह्यतम कक्षा में चार इलेक्ट्रॉन हैं, हाइड्रोजन के साथ इसके यौगिक का कौन सा सूत्र होगा? तो इसका उत्तर है डी अर्थात एक्स एच फोर। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, भारी पानी वह पानी होता है जो, तो इसका उत्तर है सी जिसमें हाइड्रोजन का स्थान आइसोटोप लो लेता है। हाइड्रोजन में रासायनिक ड्यूटेरियम होता है। यदि जल का निर्माण H2 से न होकर ड्यूटेरियम से हो तो उस पानी को भारी पानी कहते हैं। इसका रासायनिक सूत्र D2O होता है। अगला प्रश्न है, किसी परमाणु नाभिक का आइसोटोप वह नाभिक है जिसमें, तो इसका उत्तर है बी प्रोटॉनों की संख्या वही होती है परंतु न्यूट्रॉनों की संख्या भिन्न होती है। वे परमाणु जो द्रव्यमान संख्या में असमान होते हैं परंतु नाभिक पर समान वैद्युत आवेश में समान होते हैं, इन्हें समस्थानिक अर्थात आइसोटोप कहते हैं। अगला प्रश्न है, दूध उदाहरण है एक, तो इसका उत्तर है सी इमल्सन का। इमल्सन एक कोलाइड होता है। दूध फेस क्रीम द्वारा, सॉरी दूध फेस क्रीम द्रव इमल्सन का उदाहरण है। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, अल्कोहलिक खमीर की आखिरी उत्पाद क्या है? तो इसका उत्तर है सी इथाइल अल्कोहल। जटिल कार्बनिक पदार्थ एंजाइमों की उपस्थिति में धीमी गति से सरल पदार्थ में परिवर्तन किण्वन कहलाता है। अंगूर एवं अन्य फलों के रसों की ईस्ट की उपस्थिति में किण्वन द्वारा अल्कोहली पेय पदार्थों के निर्माण के लिए उपयोग में लाया जाता है। इस प्रक्रम में मैलेसेज अथवा गन्ने एवं फलों से प्राप्त शर्करा अथवा विभिन्न प्रकार के अन्नों से प्राप्त स्टार्च एंजाइम इन्वेस्ट्स की उपस्थिति में सर्वप्रथम ग्लूकोज एवं फ्रुक्टोज में परिवर्तित होते हैं। इन दोनों सूत्र C six H twelve O six है। आगे है, ग्लूकोज एवं फ्रुक्टोज दोनों ही एक अन्य एंजाइम जाइमेज की उपस्थिति में इथाइल अल्कोहल एवं कार्बन डाइऑक्साइड में परिवर्तित हो जाते हैं। इन्वेस्टर्स तथा जाइमेज दोनों एंजाइम ईस्ट में विद्यमान होते हैं। अब अगला प्रश्न है, शक्कर के किण्वन से क्या बनता है? तो इसका उत्तर है ए, इथाइल अल्कोहल। ग्लूकोज का सूत्र है क्या? तो इसका उत्तर है सी अर्थात C six H twelve O six. अगला प्रश्न है, अपमार्जक क्या है? तो इसका उत्तर है डी, शोधन अभिकर्ता। सफाई कार्य के लिए प्रयुक्त होने वाले पदार्थ साबुन एवं अपमार्जक कहलाते हैं। वास्तव में हम जिन साबुन का उपयोग वर्षों से कर रहे हैं वह अपमार्जक श्रेणी में ही आता है। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा पदार्थ साबुन बनाने में प्रयुक्त होता है? तो इसका उत्तर है ए, वनस्पति तेल। जब किसी तेल अथवा वसा को सोडियम हाइड्रोक्साइड विलयन के साथ विवेचित करते हैं तो तेल अथवा वसा संगीत एसिड सोडियम लवण एवं ग्लिसरॉल में प्रयुक्त परिवर्तित हो जाते हैं। इस अभिक्रिया को साबुनीकरण कहते हैं। अगला प्रश्न है, पीतल में कौन सी धातुएं हैं? तो इसका उत्तर है डी, तांबा और जस्ता। अगर आप याद करना चाहते हैं तो याद रखें पी ता जी, अर्थात पीतल में तांबा और जस्ता पाया जाता है। अगला प्रश्न है, तीसरे और चौथे समूह के ऑक्साइड का सामान्य गुणधर्म क्या है? तो इसका उत्तर है ए, बेसिक और एसिडिक। तीसरे चौथे समूह के ऑक्साइड का समान गुण धर्म बेसिक और एसिडिक है। अगला प्रश्न है, रेडियोधर्मी पदार्थ उत्सर्जित करता है। तो इसका उत्तर है डी, उपरोक्त सभी अर्थात अल्फा किरण, बीटा किरण और गामा किरण। रेडियोधर्मी पदार्थ से अल्फा किरण, बीटा किरण और गामा किरणें उत्सर्जित होती हैं। ये किरणें क्रमशः धनावेशित, ऋणावेशित और उदासीन होती है। अगला प्रश्न है, हवा में जिस गैस की मात्रा सबसे अधिक होती है वह है? तो इसका उत्तर है डी, नाइट्रोजन। हवा में नाइट्रोजन की मात्रा लगभग अठहत्तर दशमलव जीरो नौ प्रतिशत होती है, जो सभी गैसों में सर्वाधिक है। अब अगला प्रश्न है, वायु एक है तो क्या? तो इसका उत्तर है सी, मिश्रण। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, मच्छर भगाने वाली दवाओं में सक्रिय रसायन है कौन? तो इसका उत्तर है एलिथ्रिन। एलिथ्रिन नामक यौगिक मच्छर भगाने वाली दवाओं में सक्रिय रसायन है। अगला प्रश्न है, जल की अस्थायी कठोरता का कारण है कौन? तो इसका उत्तर है बी, कैल्शियम तथा मैग्नीशियम के क्लोराइड और सल्फेट। कठोर पानी वह है जो अपमार्जक लगाने पर झाग सहजता से उत्पन्न नहीं करता। इसका मुख्य कारक कैल्शियम तथा मैग्नीशियम के क्लोराइड और सल्फेट है। अगला प्रश्न है, हास्य गैस क्या है? तो इसका उत्तर है D, nitrous oxide. Nitrous oxide हास्य गैस है। इसके सूंघने पर हंसी आती है। डॉक्टर इसका प्रयोग एनेस्थीसिया के रूप में प्रयुक्त करते हैं। अब अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे हंसाने वाले गैस कहा जाता है? तो इसका उत्तर है बी, नाइट्रस ऑक्साइड। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न में आपको मिलान करना है, तो आइए इसके विस्तार को डायरेक्ट देख लेते हैं।
त्वचा कैंसर पैराबैंगनी प्रकाश के कारण होता है। वहीं ध्वनि प्रदूषण डेसिबल में मापा जाता है। वहीं वैश्विक तापन जो है कार्बन डाइऑक्साइड द्वारा होता है और ओजोन छिद्र जो है क्लोरोफ्लोरोकार्बन के द्वारा होता है। तो आज के लिए बस इतना ही। आशा करता हूँ आप लोगों को हमारा यह वीडियो पसंद आया हो। यदि आप लोगों को हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। फिर मिलते हैं नए चैप्टर जीव विज्ञान के साथ। आज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।